Hello guys, welcome to all information for visually impaired my official YouTube channel. यहाँ आप सभी को मिलती है फुल्ली एक्सेसिबल टॉक बैक के साथ ज्ञानवर्धक टेक्नोलॉजी, जॉब अलर्ट से संबंधित नई नई अपडेट्स। इन नई अपडेट्स को पाने के लिए चैनल को कीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को कीजिए लाइक्स, ताकि आपको मिल सके हमारी वीडियो की सबसे पहले अपडेट। तो continue watching information for visually impaired YouTube channel.
So hello everyone, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपने अपने घरों में स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी के अपने official YouTube channel information for visually impaired में। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को पता है, मैं डे टू डे आप सभी को एसएससी से रिलेटेड या कोई भी गवर्नमेंट जॉब होती है, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट हो स्टेट गवर्नमेंट, मतलब हर एक इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए डे बाय डे मैं आप सभी के लिए लेकर आ रहा हूँ हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के थ्रू, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को इसका लाभ भी मिल रहा होगा, है ना। जैसे कि आपने देखा होगा रिसेंटली मैंने कुछ वीडियोस अपलोड किए हैं, जैसे कि S S C C H S L twenty twenty का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का जो एडमिट कार्ड आउट हुआ है उसको डाउनलोड कैसे करना है, या फिर S S C C H S L twenty twenty का जो टाइपिंग एरर मिस्टेक जो आउट हुआ है वो आपको किस तरीके से चेक करना है, भाई आपने टाइपिंग में आपका कैसा परफॉर्मेंस आपने दिया था, है ना। या फिर उसके अलावा अगर हम बात करें और भी मतलब बहुत सारी वीडियोज़ मैंने अपलोड की हुई हैं और आगे भी करता रहूँगा, ठीक है। तो फिलहाल आज की वीडियो का टाइटल पढ़ के तो आप समझ गए होंगे आज हम किस टॉपिक पे बात करने वाले हैं।
10:40 p.m.
सो गाइज़, मैं बता दूं कि आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि S S C M T S twenty twenty one के जितने भी स्टूडेंट्स हैं, 2021 इसलिए बोल रहा हूँ, आप कहेंगे भाई अभी तो 2022 चल रहा है, क्योंकि जो करंट में जो अभी रिक्रूटमेंट चल रहा है वो 2021 का है, ठीक है। जिसका आपने अभी रिसेंटली एग्ज़ाम भी दिया था जुलाई में M T S twenty twenty one का, एस एस सी का, जिसका रिजल्ट भी आप सभी का आउट कर दिया गया है, ठीक है। अगर आपने हमारा वो वीडियो नहीं देखा है जिसमें हमने बताया था कि S S C M T S twenty twenty one की ऑल ओवर स्टेट में कौन-कौन से स्टेट में विजुअली इम्पेयर्ड की कितनी कितनी यानी कि ब्लाइंड की कितनी कितनी कट ऑफ गई है, 18 से 25 एज ग्रुप की और 18 से 27 एज ग्रुप की। अभी तक भी वो वीडियो नहीं देखा तो जाके आप देख सकते हैं, उस पर ऑलरेडी हमारा वीडियो अपलोड हो चुका है, ठीक है। <clears throat> तो आज की वीडियो में मैं बताने वाला हूँ, बहुत सारे ग्रुप्स में मैं देख रहा था, चर्चा भी हो रही है और बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूज़न भी है। मेरे पास कुछ मेल्स भी आई थी और कुछ कमेंट में भी लोगों ने पूछा था, ठीक है। तो मैं आप आज की वीडियो में आप सभी को क्लियर करने वाला हूँ कि S S C M T S tier two का जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है सिक्स नवंबर को, ठीक है, दिन है संडे, उसका जो एडमिट कार्ड का स्टेटस है वो कौन-कौन से रीजन का आउट हुआ है और एडमिट कार्ड आप कब से डाउनलोड कर पाएंगे, लाइव प्रूफ के साथ सारा कुछ आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है। बस आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि भाई आपका रीज़न कौन सा है। सपोज़ आपका रीज़न नॉर्थ है या वेस्ट है या फिर ईस्टर्न है, के के आर है, आपने किस रीज़न से अप्लाई किया हुआ है, ठीक है।
Back.
तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। जैसे आपने सपोज़ आपने प्री का सेंटर डाला दिल्ली मेंस का डाल दिया आपने देहरादून और थर्ड का डाल दिया आपने हरिद्वार, ठीक है। तो ये आपका क्या आ जाता है, नॉर्थ में आ जाता है। राजस्थान हो गया, उत्तराखंड हो गया या फिर आपका दिल्ली हो गया, तो ये नॉर्थ रीजन में आता है। तो नॉर्थ रीजन वाले नॉर्थ रीजन का चेक करेंगे, है ना। तो हर एक रीजन वाइज यहाँ पे होता है। तो ये तो आपको पता ही होगा, बताने की बात नहीं है कि आपने कौन से रीजन से अप्लाई किया है। तो फिलहाल हम यहाँ पे आपको वेबसाइट पे लेके चलेंगे और दिखा देते हैं कि कौन-कौन से रीजन के जो एडमिट कार्ड स्टेटस है वह आउट हुए हैं और कौन-कौन से रीजन्स के अभी नहीं हुए हैं और वो कब तक हो सकते हैं और आपको एडमिट कार्ड कब तक मिल पाएगा। सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ, ठीक है। तो बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट यही करूँगा कि वीडियो पसंद आता है तो लाइक करके ज़रूर जाइएगा, ताकि आपकी एक लाइक से हमारा मोटिवेशन बढ़ सके। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और पहली बार आए हैं और इसी तरह की गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड हमेशा इन्फॉर्मेशन पाना चाहते हैं, चाहे वो एडमिट कार्ड हो, आंसर की हो, रिजल्ट हो, गवर्नमेंट जॉब हो, तो हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर सेट करें, ताकि इन फ्यूचर हमारे द्वारा जब भी कोई नया वीडियो अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।
Back.
तो चलिए गाइज़, मैं आपको वेबसाइट पे लेके चलता हूँ और दिखा देता हूँ किस तरीके से कौन-कौन से रीजन्स के अभी आउट हुए हैं और कौन-कौन से रीजन्स के अभी नहीं आउट हुए हैं, ताकि आपका डाउट एक क्लियर हो जाएगा और कौन-कौन से रीजन्स के कब तक आ सकते हैं वो सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए मैं वेबसाइट पर लेके चलता हूँ आपको।
Back. Accessibility 7 expand. 80. SarkariResult.com.
तो चलिए मैं यहाँ पे सरकारी result dot com खोल लिया, ठीक है।
Sarkari results. Latest online form result. View simplified page.
अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं राइट स्वाइप करते करते आगे चलूँगा।
Option available near top of the screen. Space. Sar W double home. Latest results. Admit card.
यहाँ पे मैं एडमिट कार्ड वाले आइकन पे क्लिक करूँगा। अब जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ मेरे सामने अगला पेज ओपन हो जाता है, ठीक है। चलिए मैं राइट स्वाइप करते करते आगे चलूँगा।
Sarkari W home. Sil answer latest admit card results mobile app more. You are home. Great click here admit card. I am cat. Allahabad. Allahabad. SSCMTS paper 2 admit card 2022.
देखिए SSC MTS paper two admit card twenty twenty two, simple इस पर क्लिक करेंगे। अब जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं इसका जो पेज है हमारे सामने ओपन हो जाता है। अब किस तरीके से आपको चेक करना है, चेकआउट करना है, सब कुछ मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए मैं राइट स्वाइप करते करते आगे चलूँगा।
Sarkari Sarkari W home. Latest result. Answer key admission syllabus. Sir Android app contact name of post SSCMTS and Havaldar Recruitment 2021 Paper 2 exam application status slash admit card 2022.
ये देखिए यहाँ पे स्टेटस बता दिया किसके रिगार्डिंग है ये। आगे चलेंगे, Post date slash कब की अपडेट है ये, अक्टूबर 27, मतलब कि कल इवनिंग की अपडेट है, ठीक है।
Post date slash update. October 27th, 2022 0123 p.m.
आज मॉर्निंग में आपको अपडेट मिल, वीडियो मिल रहा है। आगे चलेंगे, Short information में यहाँ पे क्या दिया हुआ है,
Short information. Staff Selection Commission SSC SSC.
देखिए स्टाफ सिलेक्शन कमीशन एसएससी का फुल फॉर्म है ये। आगे चलेंगे,
Admit card and status of SSC Multitasking Staff MTS and Havaldar Recruitment 2021 Paper 2 exam held on November 6, 2022. All the candidates who are registered in this recruitment of SSC can see their admit card and status.
ये देखिए, ये देखिए नवंबर सिक्स को आपका टीयर टू होने वाला है, यहाँ पे बता रखा है, ठीक है। आगे चलेंगे,
DMCA Com Protect Staff Selection Commission, SSC.
देखिए स्टाफ सिलेक्शन कमीशन एसएससी, आगे चलेंगे,
SSC Multitasking Staff MTS Status slash Admit Card Download 2022.
ये देखिए आगे चलेंगे,
SSC MTS Paper 2 Exam 2021. Short details of notification.
आगे चलेंगे,
WWW Important dates. Tier 2 CBT exam date.
Tier two CBT exam date
November 6, 2022.
November 6, ठीक है। और गाइज मैं आपको बता दूं, अगर आपने, अ, ये हमारा वीडियो नहीं देखा है कि जिसमें मैंने बताया था भाई <coughs> जो SSC MTS tier 2 का एग्ज़ाम होना है 6 नवंबर को, उसका जो पैटर्न है वो वापस से, अ, बदलाव कर दिया गया है। अगर वो वीडियो नहीं देखा तो जाइए उस वीडियो को देख लीजिए, चैनल पे ऑलरेडी वो वीडियो अपलोडेड है, ठीक है। आगे चलेंगे,
Status slash admit card available.
देखिए status slash admit card available
27 10 2022.
27 से अवेलेबल हो चुके हैं सभी के। आगे चलेंगे,
MTS exam conducted by
MTS exam conducted by,
Staff Selection Commission SSC Central Region CR, NR, MPR, KKR and other region are conducted the multitasking staff MTS and Havaldar Recruitment 2021 paper CBT exam held on November 6, 2022.
देखिए एसएससी के द्वारा ये कंडक्ट कराया जाता है, ये भी बताया हुआ। आगे चलेंगे,
Eligibility to download SSC MTS and Havaldar Paper 2 Admit Card 2022. Candidates who are qualified in Paper I exam and enrolled with Staff Selection Commission SSC Multitasking Staff and Havaldar Recruitment 2021 are eligible to download Tier 2 exam admit card and check the application status.
देखिए यहाँ पे बता रखा है कि अगर आपने, अ, एग्ज़ाम दिया है टीयर 1 का क्वालिफाई करके आए हैं तो ही आप इसे टीयर 2 को दे पाएंगे। ऑब्वियसली ये तो हमें पता ही होता है। आगे चलेंगे,
How to download MTS 2021 Paper 2 Exams Admit Card slash Status 2022.
देखिए एडमिट कार्ड किस तरीके से डाउनलोड कर पाएंगे यहाँ पे ये बताया हुआ है।
SSC Multitasking Staff MTS and Havaldar Recruitment 2021. Paper 2 Exam November 2022 Admit Card slash Call Letter of Staff Selection Commission MTS slash Havaldar Recruitment 2021. Can be downloaded in three ways.
आगे 3 वेज में डाउनलोड कर सकते हैं। खैर इसका जब एडमिट कार्ड आउट हो जाएगा, यानी कि 4 दिन पहले आपको एडमिट कार्ड मिलेगा आपका। आपने स्टेटस तो देख ही लिया, 6 नवंबर को सभी का एग्जाम है, तो 2 नवंबर को इसके एडमिट कार्ड आपको देखने को मिल जाएंगे। जब भी आउट होगा, कितने बजे होगा, मैं वीडियो के माध्यम से आपको बता दूंगा। आगे चलेंगे, अब ये देख लेते हैं कौन-कौन से रीजंस के अभी जो एडमिट कार्ड का स्टेटस है वो यहाँ पे आउट किए गए हैं, ताकि आप ये चेक कर पाएँ कि आपका एग्ज़ाम कहाँ पे है, ठीक है। आगे चलेंगे,
First method to download SSC MTS 2021 Paper 2 CBT exam call letter.
पहला मेथड यहाँ पे क्या है ये बता रखा है।
By this method, only the candidates who have for online applicant only can download the admit card of SSC MTS and Havaldar Recruitment 2021 Paper 2 exam. In order to download the admit card in the first method, the candidate must have the registration number and date of birth of the application. After entering these two things on the portal, you will have to search. You will start seeing your information and will be able to download the admit card of SSC Multitasking Staff MTS and Havaldar CBT exam paper 2 easily.
ये देखिए बता रहा है पहला मेथड आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए, उससे भी आप कर सकते हैं। आगे चलेंगे, Second method यहाँ पे क्या है,
Second method. To download SSC MTS and Havaldar 2021 CBT T exam July 2022 call letter.
आगे चलेंगे।
Colon. By this method only those people can download the admit card of SSC. Third and most popular to download S colon. In this method 05 to admit card. Note. Staff Selection Commission MTS and Havaldar 2021 Recruitment Paper 2 exam admit cards are available to download four days before the exam date. Before that, only their status will be shown to the candidate, in which the candidate will get some information such as date of examination, whether the application is accepted as cancelled, which is the city of the examination and other information.
देखिए यहाँ पे ये बता रहा है कि आपका जो एडमिट कार्ड है वो आपको फोर डेज़ बिफोर, मतलब चार दिन पहले मिलेगा, यानी आपका सिक्स नवंबर को एग्ज़ाम है तो टू नवंबर को आपका एडमिट कार्ड आएगा सभी का, चाहे वो कोई किसी भी रीज़न से हो। और यहाँ पे बता रखा है कि अभी जो स्टेटस आउट किया गया है उसमें <coughs> आप सभी को ये पता चल पाएगा कि आपका फॉर्म एक्सेप्टेड है या रिजेक्टेड है, या फिर आपका जो एग्ज़ाम है वो कौन सी सिटी में है, कौन से शिफ्ट में है, कितने बजे है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे बताई हुई हैं। आगे चलेंगे हम।
You will find the link to download the admit card of SSC Multitasking and the Havaldar Paper 2 exam November 2022 and the admit card of Sarkari Results Sarkari Enrolled candidate can down- download mobile apps for Android apps, Apple iOS app, SSC Paper candidate state, SSC region, SSC download, SSC region name,
देखिए दोस्तों यहाँ पे आप बड़े ध्यान से सुनिएगा हर एक चीज़ को।
Candidate state name, SSC region name, SSC download link,
Candidate state name, region name, download link, ठीक है। आगे चलेंगे।
Uttar Pradesh and Bihar.
देखिए उत्तर प्रदेश एंड बिहार, कौन सा रीजन आता है इसमें?
SSC Central Region CRMTS and Havaldar Recruitment 2021 Tier 2 Exams Admit Card 2022.
देखिए उत्तर प्रदेश एंड बिहार, ठीक है, ये आता है सेंट्रल रीजन में। अब इसके जो स्टेटस है वो आउट हुआ है या नहीं हुआ है वो देख लेते हैं।
Available soon. CR Region Admit Card Download Link.
available Soon, यहाँ पे अवेलेबल सून लिखा है, इसका मतलब ये अभी आउट नहीं हुआ है, इसका स्टेटस अभी आउट नहीं हुआ है, ठीक है। आगे चलेंगे।
Rajasthan, Delhi, Uttarakhand.
Rajasthan, दिल्ली और उत्तराखंड, ये आते हैं नॉर्थ रीजन में,
SS 10:50 p.m. Rajas SSC Northern Region NRMTS and Havaldar Recruitment 2021 Tier 2 Exams Admit Card 2022.
Northern region, ठीक है। अब इसका अवेलेबल हुआ है कि नहीं हुआ है?
Available soon. NR Delhi Region Admit Card 2022.
Available soon, मतलब कि सेंट्रल रीजन का भी नहीं हुआ है और नॉर्थन रीजन का भी अभी यहाँ पे स्टेटस आउट नहीं हुआ है। तो आपका डाउट यहाँ पे उम्मीद करता हूँ क्लियर हो गया होगा। और जब भी आउट होएगा सभी का तो मैं आपको एक और वीडियो के माध्यम से भी बताऊंगा, ठीक है। आगे चलते हैं।
Madhya Pradesh, Chhattisgarh.
देखिए मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ का रीजन कौन सा है?
SSC Madhya Pradesh MPRMTS and Havaldar Recruitment 2021 Tier 2 Exams Admit Card 2020.
MPR region, ठीक है। अब इसका आउट हुआ है या नहीं हुआ वो देखते हैं।
Click here is MPR Region Admit Card Download Link.
Click here, देखिए क्लिक here, click here का मतलब ये है दोस्तों कि इसका आउट हो चुका है, मतलब एमपीआर रीजन का टीयर टू का जो एमपी के मतलब जिन्होंने एमपी रीजन से अप्लाई किया है उनका स्टेटस यहाँ पे आउट कर दिया गया है। जैसे आप क्लिक here पे क्लिक करेंगे ऑफिशियल पोर्टल ओपन हो जाएगा एसएससी एमपीआर रीजन का। वहाँ पे किस हिसाब से आपको डाउनलोड करना है वो तो खैर इस वीडियो में नहीं बताऊंगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, वो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। मतलब कि इसका मतलब ये है कि इसका यहाँ पे आउट हो गया। आगे चलेंगे,
West Bengal, Orissa, Jharkhand, A and N Island, Sikkim.
ये देखिए इनका रीज़न कौन सा है, Eastern region.
SSC Eastern Region RMTS and Havaldar Recruitment 2021 Tier 2 Exams Admit Card 2022.
देखिए ईस्टर्न रीजन, ईस्टर्न रीजन का आया है कि नहीं, यहाँ पे स्टेट के नाम बता दिए। अगर आप इससे बिलोंग करते हैं, आपने यहाँ से अप्लाई किया तो देखिए Click here, यहाँ पे भी क्लिक here है, इसका मतलब कि यहाँ पे भी इसका आउट हो गया है, ठीक है।
Click here is Region Admit Card 2022.
आगे चलेंगे,
Haryana, Punjab, J&K, Himachal Pradesh.
देखिए हरियाणा, पंजाब, जम्मू कश्मीर और Himachal,
SSC Northwestern Sub-Region NWRMTS and Havaldar Recruitment 2021 Tier 2 Exam.
north west sub region, click here, इसका भी दोस्तों यहाँ पे आउट हो गया स्टेटस।
Click here is NWR Region Admit Card 2021.
आगे चलेंगे,
Karnataka, Kerala.
कर्नाटका और Kerala,
SSC KKR Region MTS and Havaldar Recruitment 20.
K K R region, click here, इसका भी दोस्तों यहाँ पे आउट हो गया है।
Click here is KKR Admit Card 2022. Assam, Arunachal Pradesh, Manipur, Meghalaya, Tripura, Nagaland, Mizoram.
ये देखिए इतने स्टेट हैं, यहाँ से अगर आपने अप्लाई किया है,
SSC Northeast Region NER Region MTS and Havaldar Recruitment 20. Click here is NER Region Admit Card 2022.
क्लिक here, इसका भी दोस्तों यहाँ पे आउट हो गया है।
Maharashtra, Gujarat, Goa.
महाराष्ट्र, गुजरात और Goa, western region, click here, इसका भी दोस्तों यहाँ पे आउट हो गया है।
SSC Western Region WRMTS and Havaldar. Click here is WR Region Admit Card 2022. Andhra Pradesh, Pondicherry, Tamil Nadu.
आंध्र प्रदेश, पुडुचेरी और Tamil Nadu, southern region, click here, इसका भी दोस्तों यहाँ पे आउट हो गया है।
SSC Southern Region SR Chennai MTS and click here is SR Region Admit Card 2022. Some useful important links.
तो ये यहाँ पे जितने भी रीजन है सबका आउट हो गया है, बट आपका नॉर्थ रीजन का और आपका ईस्टर्न रीजन यानी यूपी और बिहार, दिल्ली, उत्तराखंड और राजस्थान, इनका दोस्तों यहाँ पे रह गया, बाकी सभी का आउट हो चुका है। तो इन दो रीजन्स का जब भी आउट होगा मैं आपको वीडियो के माध्यम से बताऊंगा, जब भी इनके सभी के एडमिट कार्ड आउट होंगे तो भी मैं आपको वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी, और बताइएगा दोस्तों और किस तरह की इन्फॉर्मेशन आप चाहते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और पहली बार आए हैं, इसी तरह की इन्फॉर्मेशन हमेशा पाना चाहते हैं, सो प्लीज़ गाइस चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें, पास में दिए गए बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर सेट करें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट में अपनी राय देना बिल्कुल भी ना भूलें। इस वीडियो को सभी तक शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी को ये इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। खुश रहिए, आबाद रहिए।